अर्चिता, क्या तुम्हें पता है? जब हम किसी पौधे का अवलोकन करते हैं, तो देखते हैं कि प्रत्येक पौधे में जड़, तना और पत्तियां होती हैं. पौधों में पुश्प और फल भी होते हैं. हाँ, हम जड़, तना पत्ति और पुश्प क्रम के लक्षणों, प्रकार, रूपान तरणों और कार्यों की चर्चा पहले ही कर चुके हैं. अब हम पुश्प का अध्यन करेंगे. तो आप शुरू करें. उद्देशे इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. पुष्प के लक्षणों को जानना, पुष्प के प्रकार जानना, पुष्प के भागों का अध्ययन करना, दल पुंज यानि कुरोला के प्रकार की पहचान करना, पुष्प दल विन्यास समझना, पुमंग के लक्षणों को जानना, पुंकेसर के भागों का अध्ययन करना, पुमंग के प्रकार जानना। पुंकेसरों के ससंजन को जानना। पुंकेसरों के आसंजन का अध्यान करना। तंतु से पराकूष के संयोजन को समझना। जायांग के लक्षणों को जानना। जायांग के भागों का अध्यान करना। जायांग के प्रकार जानना और बीजानडान नियास समझना पुष्प पुष्प एंजियोस पर्म की जनन सनचनाएं हैं एक पुष्प को रुपांतरित काएक प्रारोह के रूप में परिभाशित किया जाता है जो लेंगिक जनन के लिए होता है पुष्प में बहुत छोटा अक्ष होता है जिस पर विभिन भागों के चक्र लगे होते हैं प्राया पुष्प पत्राब कहलाने वाली रुपांतरित पत्ती के कक्ष में निकलता है जब पत्राब पुश्प वरिंद के आधार पर उपस्तित होते हैं तो पुश्प सहपत्री कहलाता है जब पुश्प पुश्प वरिंद कहलाने वाले वरिंद का बना होता है तो ये समवरिंद कहलाता है जब पुष्प व्रिंत अनुपस्तित होता है तो पुष्प हव्रिंत कहलाता है पुष्प के प्रकार पुष्पासन और पुष्प के अन्यभागों की इस्थिती के आधार पर पुष्प तीन प्रकार के होते हैं अधो जायांग्दा यानि हाइपोगाइनस, परी जायांग्दा यानि पेरिकाइनस और अधी जायांग्दा यानि एपिकाइनस, हाइपोगाइनस, पुषपासन उपरी फूला हुआ भाग है और जायांग पुषपासन के सबसे उपरी भाग परिस्थित होता है, अन्य पुष्पिय भाग, अर्थाद, कैलिक्स, कोरोला और पुमंग जायांग के नीचे स्थित होते हैं अंडाशय उद्व वर्दी होता है, यह आदि के रूप में माना जाता है पैरिकाइनस पुषपासन, चप्टा या प्याले के आकार का होता है कैलिक्स, कोरोला और पुमंग प्याले के सिरे से जुड़े होते हैं और जायांग मध्ध में होता है अंडाशय आधा अधोवर्दी होता है, यह हाइपोगाइनस और एपिगाइनस के बीच मध्धवर्दी के रूप में माना जाता है एपिगाइनस पुष्पासन एक गहरे प्याले के आकार का होता है और प्याले के किनारे अंडाशय की भित्ती से सनलगन हो जाता है कैलिक्स, कोरोला और पुमंग अंडाशय के शीर्ष पर निकलते हैं अंडाशय अधोवर्दी होता है, इसे काफी उन्नत अवस्था माना जाता है पुष्प के भाग प्रतेक पुष्प में समानिता चार पुष्प चक्रों होते हैं जैसे कैलिक्स, कोरोला, पुमंग और जयांग आईए इन सभी की एक एक करके विस्तार से चर्चा करें वाहे दल पुझ यानि कैलिक्स, कैलिक्स पुष्प का सबसे बाहरी चक्र है और इसकी गाई को वाहे दल कहते हैं प्राया वाहे दल हरे पत्ती जैसे होते हैं और कली का आवस्था में पुष्प की रक्षा करते हैं कैलिक्स संयुक्त वाहे दली यानि जुड़े हुए वाहे दल या प्रिधक वाहे दली यानि मुक्त वाहे दल होते हैं। कैलिक्स की तरहा कोरोला भी मुक्त यानि प्रथक दली या जुड़े हुए यानि संयुक्त दली हो सकते हैं। कोरोला के प्रकार नली का कार दल एक नली जैसी सनचना बनाते हैं। उधारन कंपोजिटी क्रोस रूपी इस प्रकार के कोरोला में चार मुक्त नकरिद दल एक क्रोस के रूप में वैवस्थित होते हैं। उधारन क्रोसी फेरी पैपीलियो नैसियस यानि मटर कुलिये पांच मुक्त दल एक दिदली के समान वैवस्थित होते हैं। वे वैग चिलेरी प्रकार के विन्यास में वैवस्थित होते हैं। जिन में बड़ा दल, मानक या थवज, दो पार्श्विय दल यानि पंक और दो भीत्री संयुक्त एवं नौकाकार दल यानि कूटक होते हैं। उधारन पैपीलियो नैसि जीवका कार कमपोजिटी के अर पुश्पक जीवा के रूप में वैवस्थित होते हैं। उधारन सूरच मुखी पुश्पदल विन्यास पुश्पकली में उसी चक्र की अन्यकाईयों, सापेक्ष, बाहे दलों या दलों के लगे रहने के क्रम को पुश्पदल विन्यास कहते हैं। मुख्यप्रकार के पुश्पदल विन्यास कोर स्पर्शी, वया वर्तित, कोर छादी और वैक जिलेरी हैं। कोर स्पर्शी विन्यास तब होता है जब कैलिक्स या कोरोला की इकाईयां केवल एक दूसरे को स्पर्श करती हैं। लेकिन अतिव्यापन नहीं करती हैं। उधारन केलो ट्रॉपिस इसे कोर स्पर्शी कहा जाता है। व्यावर्तित विन्यास तब होता है जब कैलिक्स या कोरोला की इकाईयां का एक किनारा अतिव्यापित होता है। और दूसरा किनारा अगली इकाई पर अतिव्यापन करता है, जो ये पुश्पदल विन्यास व्यवर्तित कहलाता है, उधारण, गुढ़हल, भिंडी, तथा कपास आधी. कोर्चाधी विन्यास तब होता है, जब कैलिक्स या कोरोला की एक इकाई के दोनों किनारे अतिव्यापित हो जाते हैं, और दूसरी इकाई के दोनों किनारे बाहे और शेश प्रकृति में व्यवर्तित होते हैं, तो ये पुश्पदल विन्यास कोर्चाधी कहलाता है. उधारण केसिया और गुल्मोहर आदी ये भी दो प्रकार के हो सकते हैं आरोही कोर्चादी और अवरोही कोर्चादी आरोही कोर्चादी विन्यास तब होता है जब पश्च इकाई आंतरिक होती है और पाश्व इकाईउं द्वारा अतिव्यापित की जाती हैं जिसमें अपनी सनलगन इकाई अगर इकाईउं द्वारा अतिव्यापित की जाती हैं उधारण सीजल पिनियोडी अवरोही कोर्चादी और वैक जिलेरी विन्यास मटर और सेम के पुष्पों में पाया जाता है इन में पांच दल होते हैं सबसे बड़ा दल मानक दो पांच दलों यानि पंक को अतिव्यापित करता है जिसके बाद ये दो सबसे छोटे अग्रितल यानि कूटक को अतिव्यापित करते हैं इस प्रकार का पुष्पदल विन्यास वैक जिलेरी या पैपी लियोनेसियस कहलाता है पंचक विन्यास तब होता है जब कैलिक्स या कोरोला की दो इकाईयों के किनारे दोनों बाहे होते हैं और दो इकाईयां आंतरिक तथा शेश एक इकाई का एक किनारा आंतरिक तथा एक किनारा बाहे होता है तो ये पंचक कहलाता है उधारन सिडियम और प्यूनी का इत्यादी पुमंग ग्रीक भाषा में एंडुशियम यानि पुमंग शब्दगार्थ एंड्रस ओइकिया यानि पुरुष का घर है पुमंग नर्जनन अंख है और पुष्प का तीसरा चक्र बनाता है ये अनेक पुंकेसरों का बना होता है प्रतेक पुंकेसर में एक तंतू तथा इसके शीर्ष पर एक पराकोश होता है प्रतेक पुंकेसर एक व्रिंत या एक तंतू और एक पराकोश का बना होता है प्रतेक पराकोश प्राया दुई पालक होता है और प्रतेक पाली में दुख कोश्ठक पराकोश होते हैं पराकन पराकोश में उत्पन्न होते हैं एक बंधे पुंकेसर स्टेमिनॉइट कहलाता है पुंकेसर के भाग एक विशिष्ट पुंकेसर के तीन भाग होते हैं तंतु, पराकोश और संयोजी प्रतीक पुंकेसर में प्राया एक वृत्त होता है जो तंतु यानि लेटिन शब्द फिलम यानि सूत्र कहलाता है पुष्प के भीतर तंतुओं की लंबाई भिन भिन हो सकती है जैसे की साल्विया और सर्सों में तंतु के शीर्ष पर एक पराकोश और लगू बीजान उधानी कहलाने वाला पराकोश होता है कोश्ठक और कोशिकाओं के बीच उतक संयोजी कहलाते हैं पुमंग के प्रकार पुमंग के प्रकार पुमंग के प्रकारों की लंबाई के अधार पर पुमंग तीन प्रकार के होते हैं दूई दीरखी, चतुरदीरखी और विशमदीरखी जब दो पुंके सर लंबे और दो छोटे होते हैं तो पुमंग दुई दीरधी होता है जब चार पुंके सर लंबे और दो छोटे होते हैं तो पुमंग चतुर दीरधी होता है जब सभी पुंकेसर अलग-अलग लंबाईयों के होते हैं तो पुमंग विशम दीरखी कहलाता है पुंकेसरों का ससंजन पुंकेसर के एक भाग या पूरे पुंकेसर के जुड़ने की दशा पुंकेसरों का ससंजन कहलाती है ससंजन के आधार पर पुमंग निवन प्रकार के होते हैं संगी, युक्त कोशी और संपुमंगी जब पुम्केसरों के तंतू आपस में मिले होते हैं और पराग कोश मुग्द होते हैं तो पुमंग संगी होते हैं ये पुना तीन प्रकार के होते हैं एक संगी, दुई संगी और बहु संगी जब सभी पुंकेसरों के तंतू आपस में मिलकर एक बंडल बनाते हैं और पराकोश मुक्तो होते हैं, तो यह अवस्था एक संगी कहलाती है उधारण हिबिसकस, रोजा, साइनेंसिस यानि गुड़हल दुई संगी जब पुंकेसरों के तंतू आपस में मिलकर एक बंडल बनाते हैं और पराकोश मुक्तो होते हैं, तो यह अवस्था दुई संगी कहलाती है उधारण पैपिलियो नेसी बहुसंगी जब पुंकेसरों के तंतू सलगन होकर दो से अधिक बंडल बनाते हैं तो ये अवस्था बहुसंगी कहलाती है उधारन सिट्रस युक्तकोशी या साइनेंथस जब पुंकेसर के तंतू मुक्तो होते हैं और पराकोश आपस में जुड़े होते हैं तो ये अवस्था युक्तकोशी या साइनेंथस कहलाती है उधारन एस्टेरिसी संपुमंग जब पुंकेसर के तंतू और पराकोश आपस में जुड़कर एक बंडल बनाते हैं तो ये अवस्था संपुमंग कहलाती है उधारन कुकुरबिटा पुंकेसरों का आसंजन पुष्प के पुंकेसरों का पुष्प के अन्यभाग से सनलयन पुंकेसरों का आसंजन कहलाता है आसंजन के आधार पर पुमंग निम्न प्रकार का होता है दल लगन, बाहे दल लगन, परी दल लगन, पुंजा यांगी दल लगन तब होते हैं जब पुंके सर दलों से जुड़े होते हैं उधारण सोले नम निगरम यानी बैगन बाहे दल लगन तब होते हैं जब पुंके सर बाहे दल से जुड़े होते हैं उधारण वर्बेन परिदल लगन तब होते हैं जब पुंकेसर परिदल पुंज पालियों यानी परिदल से जुड़े होते हैं उधारण एसफोडिडस और टैनिफोलियस पुंजा यांगी तब होते हैं जब पुंकेसर अंडप से जुड़े होते हैं उधारण केलो ट्रॉपिस प्रोसेरा तंतु से पराकोश का संयोजन अधाबध संयोजन तब होता है जब तंतु पराकोश के आधार से जुड़ा होता है या अधाबध कहलाता है उधारण ब्रेसिका कमपेस्ट्रिस सललगन जब तंतु आधार से शीष तक पराकोश की पालियों से जुड़ा होता है तो यह संलगन कहलाता है उधारण मैकनोलिय प्रिष्ट लगन जब तन्तू पराकोश के पीट से द्रड़ता पुर्वक जुड़ा होता है तो यह प्रिष्ट लगन कहलाता है उधारण पैसी फ्लोरा मुक्त दोली जब तन्तु पराकोश की पीट पर किसी एक बिंदू पर जुड़ा होता है और पराकोश आसानी से हिल डूल सकता है तो यह मुक्त दोली कहलाता है उधारण घास जायांग जायांग पुश्व का मादा जनन अंग है और एक यानेक अंडपों का बना होता है यह पुश्व का चौता जक्र है यह पुश्वासन के अंतिम सिरे पर स्थित होता है जायांग या स्रीकेसर एक या अनेक अंडपों के बने होते हैं जो पुश्व का मादा जनन अंग है अंडप अधर सीवन पर वलित एक रुपांत रित्पत्ति है। उपांत आपस में सनलगन होते हैं। मद्धिशिरा भाग प्रिष्ट सीवन कहलाता है। बीजांड बीजांडा सन पर जुड़े होते हैं, जो प्राया अधर सीवन पर विक्सित होते हैं। निशेचन के पश्चाथ बीजांड बीज में विक्सित हो जाते हैं, और अंड़ाशय परिपक्व होकर फल बन जाता है। जायांग के भाग अंडप तीन भागों का बना होता है। वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंड़ाशय। वर्तिकाग्र प्राया वर्तिका के शिखर पर होता है, और ये पड़ा कड़ों के लिए जनन सत्य है। ये अंड़ाशय के सबसे उपर इस्थित होता है। ये लंबी बिलना कार सनचना है, जो अंड़ाशय के उपरी भाग से विक्सित होती है। वर्तिका अंडाशे को वर्ति काग्र से जोड़ती है वर्तिका तीन प्रकार की होती है अंतस्थ या शीर्षस्थ पाश्विये काईनो बेसिक यानी जायांग को पारिक अंतस्थ या शीर्षस्थ वो अवस्ता है जब वर्तिका प्राया अंडाशय के उपरी भाग पर स्थिद होती है और अंडाशय के सीध में होती है उधारण, सोलिनम, हिबिस्कस, रोजा, साइनेंसेस पार्षवी ये वो अवस्था है जब कुछ पुश्पो में जहां अंडाशय एक तरफ मोड़ जाता है इसलिए वर्तिका पाश्व की ओर से निकलती हुई प्रतीद होती है उधारण, आम गाइनो बेसिक अवस्था लेबियेटी में पाई जाती है जहां अंडाशय में चार पालियां होती है और वर्तिका पालियों के बीच गढ़े से निकलती हुई प्रतीद होती है उधारण ओसिबं सेंटम अंडाशय जायांग का सबसे निजला फूला हुआ भाग है जिसमें एक या अनेक बीजांड एक चप्टे गद्देदार बीजांडासन से जुड़े होते हैं अंडाशय एक रूपान तरित पत्ती है जो एक कोष्ट की, दुई कोष्ट की या बहु कोष्ट की हो सकते हैं जायांग के प्रकार उपस्तित अंडपों की संख्या के आधार पर जायांग तीन प्रकार के होते हैं एक अंडपी, दुई अंडपी या बहु अंडपी जब जायांग में केवल एक अंडब होता है तो यहां एक अंडबी कहलाता है उधारण मटर leguminous जब जायांग में दो अंडब होते हैं तो यहां दूई अंडबी कहलाता है उधारण सोलोनेसी और क्रुसिफेरी जब जायांग में दो से अधिक अंडप होते हैं तो यह बहु अंडपी कहलाता है उधारन मालवेशी अंडपों की स्थिती के आधार पर जायांग दो प्रकार के होते हैं व्युक्तांडपी और युक्तांडपी जब एक से अधिक अंडप उपस्तित होते हैं तो वे मुक्त हो सकते हैं और व्युक्तांडपी कहलाते हैं उधारन कमल और गुलाब जब अंडप चुड़े होते हैं तो वे युक्तांडपी कहलाते हैं उधारन सरसू और टमाटर बीजांड नियास अंडाशय के भीतर बीजांड के लगे रहने का क्रम बीजांड नियास कहलाता है बीजांड नियास विभिन प्रकार का होता है सीमांत, स्तंभिये, भित्तिये, आधारी, केंद्रिये, मुक्त स्तंभिये और परिभित्तिये सीमान्त बीजांड नियास में जायांग एक अंडपी, बहु अंडपी और वियुक्तांडपी होता है अंडाशय एक कोष्ट की होता है बीजांड अधर सीवन परिस्थित बीजांड आसन पर एक या अधिक पंक्तियों में निकलते हैं उधारन लेक्यू मिनेसी स्तम्भी ए बीजांड नियास में जायांग दुई अंडपी, बहु अंडपी और युक्तांडपी होता है अंडाशय बहु कोष्ट की होता है एक अंडप के किनारे अंदर की ओर निकलते हैं और उसके बाद सनलगन हो जाते हैं इसलिए अधर सीवन अक्ष के साथ स्थित होते हैं कुष्टकों की संख्या अंडपों की संख्या के अनुरूप होती है उधारन मालवेसी भित्तिय बीजांड नियास में जायांग दुई अंडपी या त्री अंडपी और युक्तांडपी होता है कभी-कभी या आभासी पट बनने के कारण दुई कोष्ट की हो सकता है भिजांड अंडपों के सलगन किनारों पर निकलता है इस प्रकार भिजांड अंडपों की परिदी पर निकलते हैं उधारन क्रूसी फेरी आधारी बीजांड नियास में जायांग, दुई अंडपी और युक्तांडपी होते हैं अंड़ाशय एक कोष्ट की होता है बीजांड असन में अंड़ाशय के आधार परिस्थित पुषपासन के स्रेपर विक्सित होता है एकल बीजांड अंडाशय के हाधार से जुड़ा होता है उधारन टेकेटिस मुक्तिस्तंभिये बीजांड नियास में जायांग, बहुअंडपी और युक्तांडपी होता है अंडाशय एक कुष्ट की होता है बीजांड अंडाशय के मध में अक्ष पर निकलते हैं उधारण डायन्थस बीजांड नियास स्तंभिय होता है लेकिन विभाजन भित्ती के तूट जाने के कारण यह मुक्त स्तंभिय हो जाता है परिभित्तिय बीजांड नियास में जायांग बहु अंडपी और युक्तांडपी होता है। अंड़ाशय बहु कोष्ट की ये होता है। बीजांड विभाजन पठ की भीतरी सतह पर निकलते हैं। उधारण निम्फिया। क्या आप जानते हैं। क्या वाले आभासी पठ के कारण दूइक कोष्ट की हो जाते हैं। सारांश आईए हमने जो खुशी का है उसे संक्षेप में तोहराएं। एक मानक दो पंक जैसे पार्षविय दल और दो कूटक आकार के दलवाला पाधा फाबेसी से संबंदित है। त्रितई एक लिंगी पुश्प का उधारण कोकस न्यूसी फिरा है। दूई संधी पुश्प फाबेसी के लक्षण है। चतुट दीरगी अवस्था ब्रेसिका कमपेस्ट्रस में पाई जाती है। कुरूसी भेरी कुल में दूई तई पुश्प छह पुंकेसर दूई अंडपी जायांग होता है। त्रीतई पुश्प उर्ध्व वर्ती अंड़ाशय और स्तंभिय बीजांड न्यास लिलियेसी कुल की विशेष्टा है। पंचुतई त्रिज्या सम्मित पुश्प तिरियक पट्ट के साथ दूई अंडपी अंड़ाशय सोलेनेसी कुल के लक्षण है। एक पुश्प जिसे केवल एक उर्ध्वा धर सम्तल में दो अर्ध भागों में विभाजित किया चा सकता है। व्यास सम्मित कहलाता है। चतुर तीरगी पुमंग सर्सों में पाया जाता है। सम पुमंग अवस्था, तंतु और पराकोश दोनों का सनलगन है। साइधियम की पहचान अनेक नर पुश्पों से घिरे एकल माधा पुश्प द्वारा की जाती है। और इसमें सभी पुश्पों को आच्छा दित करता सह पत्रों का परिचक्र होता है। एक कोश्ट की पराकोश मालवेसी कुल की विशेष्टा है। गायनो बेसिक वर्तिका लेमिनेसी कुल की विशेष्टा है। दुई अंडपी, युकतांडपी, अधोवर्ती अंडाशे, सिपसेला में पाया जाता है। परिदी से केंद्र की ओर पुश्पी अंगों के खुलने का क्रम अभी केंद्रिये कहलाता है। तुश सहबत्र को निरूपित करते हैं। सबसे चोटा पुश्पु वूलफिया है।